Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, मैं आज आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि synergy का जो एक्सटर्नल Registration form होता है इसको आप फिल कैसे करेंगे। ठीक है, मैं आपको इसमें अगर आप फ्रेशर है, DECK CADET, ENGINE CADET या फिर ट्रेनी ओएस या फिर या फिर ट्रेनी वाइपर, अब इसको कैसे फिल करेंगे। मोस्टली जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है ये रैंक अप्लाइड फॉर, ठीक है, और एक्सपीरियंस और have you served in vessel. मैं आपको पूरा दिखाऊंगा कि यहाँ पे कहाँ पे क्या क्या लिखना है गाइस। ठीक है, तो, तो इस पेज में आने के लिए पहले आप, आप जाइए गूगल पे, फिर वहाँ पे लिखिए कि synergy एक्सटर्नल Registration। आप अगर वहाँ पे लिखेंगे तो आपको एक लिंक मिलेगा, आप अगर वहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऐसा वाला पेज आ जाएगा। तो इसके ये पेज ओपन होने से पहले आपके सामने एक छोटा सा टैब आएगा, वहाँ पे फ्रॉड एजेंट का आप देख सकते हैं ऐसा एक लिखा हुआ आएगा, उसके नीचे ओके करना है। तो ओके करने के बाद फिर आपके सामने ये वाला पेज आएगा, ये फॉर्म। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि ये फॉर्म कैसे फिल होता है। तो ये वीडियो आप बहुत अच्छे से देखिए ताकि आप जब फॉर्म फिल करेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको synergy के लिए, synergy EXAM के लिए, हर एक रैंक के लिए, deck cadet, engine cadet and trainee OS, trainee wiper, मतलब GP RATING, सब रैंक के लिए मेरे पास synergy EXAM का प्रीवियस क्वेश्चन और study material है। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक है, आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप, आपको वो सब मिल जाएगा। तो अगर आपको चाहिए वो सब आपके एग्जाम के लिए तो आप उसको ज़रूर ले लीजिए। ठीक है गाइस, तो अभी स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में पहले है अपलोड फोटो। ठीक है, आप अगर यहाँ पे अपलोड करेंगे तो आपको देखिए ऐसा वाला आएगा, तो यहाँ से आप फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको मैं अभी मैं अभी यहाँ पे दिखाऊंगा नहीं, मैं आपको बोलूँगा कि क्या कहाँ पे क्या लिखना है। तो अगर आप, अब मैं अभी ये मोबाइल से कर रहा हूँ, बट अगर आप लैपटॉप से अगर आप ये फॉर्म फिल करेंगे तो आपके लिए बेटर होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप फोटो करेंगे अपलोड, फिर यहाँ पे फिर लिखेंगे अपना आपका फर्स्ट नेम, जैसे कि मेरा फर्स्ट नेम है सुमन, फिर मिडिल नेम लिखेंगे, फिर लास्ट नेम लिखेंगे। जहाँ पे स्टार मार्क है वो आपको फिल करना ही है मस्ट। फिर डीओबी, सपोज कि डीओबी है कुछ, ये मैं कुछ भी डाल देता हूँ, दिसंबर 1998। ठीक है, फिर नेशनलिटी में आप डालेंगे यहाँ पे इंडियन, ओके, नेशनलिटी में इंडियन, फिलीपीन, चाइना, जो भी आप इंडियन है तो आप इंडियन डालेंगे। फिर पासपोर्ट नंबर मैंडेटरी है, पासपोर्ट नंबर आपको चाहिए। अगर आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो फिर आप ये फॉर्म नहीं फिल कर सकते, बिकॉज आप आपके सेमेस्टर के एकदम लास्ट सेमेस्टर में होंगे जब भी आप ये फॉर्म फिल करेंगे, तो आपके पास पासपोर्ट नंबर रहना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। तो पासपोर्ट नंबर में आपको पासपोर्ट नंबर देना पड़ेगा। ठीक है, सपोज कीजिए लेट्स लेट्स टेक ये आपका पासपोर्ट नंबर है, ठीक है। फिर आप कंट्री में करेंगे, क्या आप इंडिया में से हैं तो इंडिया में करेंगे कंट्री, ठीक है। देखिए यहाँ पे भी रिफ्रेश हो रहा है, ओके रिफ्रेश हो गया। देखिए यहाँ पे देखिए एक रेड कलर से आ रहा है, please use a valid email ID for registration. आप जो ईमेल आईडी देंगे वो वैलिड होना चाहिए, ठीक है। Email ID, email email ID तो अभी तो अभी बाद में है, अभी राइट साइड में है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे एड्रेस, एड्रेस आप लिख लेंगे, ठीक है। फिर आप नियरेस्ट ऑफिस सिलेक्ट करेंगे, आपके पास कौन सा मतलब कौन सा मतलब आप इस सेंटर के लिए है, एग्जाम सेंटर। सब सबसे मैं कि मैं दिल्ली सेलेक्ट सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। फिर इधर आता है मेन, देखिए रैंक अप्लाइड फॉर, ये आप बहुत अच्छे से देखिए रैंक अप्लाइड फॉर। अगर आप DECK CADET है, ओके, अगर आप DECK CADET है लास्ट सेमेस्टर में है तो आपको इधर सिलेक्ट करना है DECK CADET first year, okay. तो DECK CADET आप जैसे फर्स्ट ईयर सिलेक्ट करेंगे, देखिए यहाँ पे रिफ्रेश हो रहा है। फिर अगर आप बीएससी नॉटिकल नॉटिकल साइंस करते हैं तो आप बीएससी सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे, ठीक है। देखिए जैसे आप बीएससी करेंगे तो यहाँ पे experience in applied rank zero आ गया ऑलरेडी। और यहाँ पे देखिए have you served in a vessel, no आ गया, ऑटोमेटिकली आ गया। और देखिए यहाँ पे आपके सीडीसी नंबर पे देखिए कोई रेड मार्क नहीं है, ठीक है। आपके पास सीडीसी नंबर नहीं है तब भी चलेगा, ओके। तो देखिए यहाँ पे मैं भरूंगा, यहाँ पे मैं यहाँ पे कुछ मोबाइल नंबर आपको भरना पड़ेगा, फिर आपको ईमेल आईडी वैलिड देना पड़ेगा। आपके पास तो इंडोज नंबर तो रहेगा ही, आप जब लास्ट सेमेस्टर में आ जाएंगे तब तो आपको इंडोज नंबर मिल जाएगा कॉलेज में। फिर सीडीसी नंबर नहीं मिलता है, फिर सीडीसी नंबर में आप कुछ मत भरिए, कुछ मत भरिए यहाँ पे। फिर स्टेट में आप भर लेंगे, आप कौन से स्टेट से है, आप, आप जो भी स्टेट से है, ठीक है। केरला, मणिपुर, मेघालय, उड़ीसा, पंजाब, मैं पंजाब कर देता हूँ, ठीक है। फिर अब जिप कोड में आप डालिए आपका पिन नंबर जो भी है, पिन नंबर। फिर रिमार्क्स में कुछ डालने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये नीचे का सेक्शन मैं अभी बाद में दिखाऊंगा। ये हो गया आपका, अगर आप बीएससी करते हैं, अगर आप DECK CADET है तो आपको ये रंग डालना पड़ेगा। अगर आप सपोज कीजिए कि अगर आप इंजन कैडेट है, ठीक है, तो आपको डालना पड़ेगा। अगर आप इंजन कैडेट है तो देखिए यहाँ पे आएगा, यहाँ पे ट्रेनिंग इंजीनियर आएगा, हाँ यहाँ पे आ गया ट्रेनिंग मेरीन इंजीनियर। ये आपको अगर आप इंजन कैडेट है तो ट्रेनिंग मेरीन इंजीनियर आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे रिफ्रेश हो रहा है, अभी रिफ्रेश हो रहा है, हो रहा है। आपका इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होना चाहिए जब आप ये फॉर्म फिल करेंगे। और आप ट्राई कीजिए कि ये फॉर्म फिल करने के लिए कोई लैपटॉप से या फिर कोई कंप्यूटर से फिल करने के लिए, बिकॉज मोबाइल से प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैं अभी आपको दिखाने के लिए मोबाइल से कर रहा हूँ, बट फॉर्म फिल जब करेंगे तब आप ट्राई कीजिए कि लैपटॉप से करने के लिए। तो हाँ, तो ये, तो यही हो गया। तो आप यहाँ पे देखिए फिर एक कोर्स है, फिर यहाँ पे अभी दो ऑप्शन आ रहा है, एक है जीएमई और एक TME। आप कौन सा कोर्स किए हैं? TME मतलब क्या आप जो बीटेक करते हैं, जीएमई मतलब क्या जो ग्रेजुएट करते हैं, ठीक है।
तो फिर अगर आप TME करते हो तो आप TME में सिलेक्ट करेंगे। ओके, देखिए TME में सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं अभी यहाँ पे, हाँ TME हो गया। देखिए इसमें भी देखिए आपका सीडीसी नंबर पे देखिए रेड मार्क नहीं है, ठीक है, तो आपको सीडीसी नंबर देना नहीं है, देने का जरूरत नहीं है। फिर देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ गया have you served in a vessel, no. Okay, तो ये हो गया आपका इंजन, इंजन कैडेट के लिए। आप जब ट्रेनी ओएस हैं तो फिर आप कौन सा रैंक सिलेक्ट करेंगे? ट्रेनी ओएस है तो यहाँ पे देखिए ट्रेनी सीमेन, ठीक है, आपको यहाँ पे ट्रेनी सीमेन सिलेक्ट करना है। देखिए रिफ्रेश हो रहा है ट्रेनी सीमेन के लिए, हाँ तो आ गया ट्रेनी सीमेन के लिए। देखिए इसमें भी देखिए आ गया experience in applied rank zero आ गया और have you served in a vessel no है, ठीक है। तो देखिए यहाँ बट यहाँ पे देखिए सीडीसी नंबर पे आपका स्टार मार्क है, तो अगर आप ट्रेनी ओएस है तो आपके पास सीडीसी नंबर होना चाहिए जब भी आप ये फॉर्म फिल करेंगे, ठीक है। बिकॉज ट्रेनी ओएस जो भी GP rating कोर्स है छः महीने का कोर्स होता है, तो आपके पास सीडीसी नंबर होना चाहिए, तो ठीक है। तो ये हो गया ट्रेनी सीमेन के लिए। अगर आप ट्रेनी वाइपर है तो फिर आप कौन सा सिलेक्ट करेंगे? तो यहाँ पे देखिए ट्रेनी वाइपर का भी है रैंक, तो ट्रेनी वाइपर डाल के देखिए, हाँ तो ये आ गया। तो यहाँ पे आप नो कर देंगे, इसमें आया नहीं है। तो यहाँ पे भी आप experience in applied rank zero ही करेंगे, ओके। फिर सीडीसी नंबर में आपको सीडीसी नंबर लिखना है, बाकी आपको email, Windows number, mobile number सब कुछ भरना है, स्टेट भी भरना है, ठीक है। तो मैं आपको अभी, अभी आपको मैं नीचे का पोर्शन दिखाऊंगा। फिर सपोज कीजिए कि आप बीएससी नॉटिकल साइंस करते हैं तो आपको आप नीचे का पोर्शन कैसे फिल करेंगे। ये सब के लिए सेम ही है, नॉर्मल सी बात है, इसमें कोई टेक्निक वाला बात नहीं है नीचे का पोर्शन में। बस मेन तो मेन चीज़ है आप कैसे रैंक कैसे अप्लाई करते हैं, रैंक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। Deck cadet first year select करेंगे अगर आप DECK CADET है तो। यहाँ पे मैं बीएससी सिलेक्ट करता हूँ, ओके ठीक है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा नीचे का पोर्शन, बट आपको ये सारा पोर्शन आपको फिल करना है, जो भी स्टार मार्क है कोई खाली नहीं रहना चाहिए। स्पेशली आप जो ईमेल आईडी देंगे वो वैलिड ईमेल आईडी होना चाहिए, प्लस आपका मोबाइल नंबर भी वैलिड होना चाहिए। तो यहाँ पे सपोज कीजिए कि आप एस एस एल सी मतलब आप क्लास टेंथ सपोज कीजिए आप परसेंटेज भी सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे रिफ्रेश हो रहा है, आपको देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन है परसेंटेज और ग्रेड का। आप सिलेक्ट करेंगे कि आपको आपके पास जो मार्क्स है वो परसेंटेज में है या फिर ग्रेड में है, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे कॉलेज या फिर इंस्टीट्यूट का नाम देना है, मतलब आपका स्कूल का नाम देना है। फिर आपका यूनिवर्सिटी मतलब कौन सा बोर्ड से आप किए हैं, सीबीएसई बोर्ड या फिर कौन सा बोर्ड। फिर यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग, ठीक है। ये हो गया आपका एसएससी के लिए।
एस एस एल सी मतलब क्लास टेंथ के लिए। ये सबसे क्लास टेंथ में आपका मार्क्स है मार्क्स है sorry seventy five percentage marks है। फिर आप स्कूल का नाम कुछ भी दे, दे देते हैं, जैसे कि मैं देता हूँ, अभी तो लिखता हूँ, आपको यहाँ पे पूरा नाम लिखना पड़ेगा। फिर यूनिवर्सिटी में देता हूँ C B S E, okay. फिर अब देखिए ईयर ऑफ पासिंग, आप कौन से साल में आप पास किए थे, तो मैं क्लास देता हूँ क्लास टेन पास किया था टू थाउजेंड फिफ्टीन दे देता हूँ, नहीं फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन फोर्टीन दे देता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया आपका। फिर आप एच एस सी है, इसमें भी आपको आप परसेंटेज सेलेक्ट कीजिए। हाँ देखिए आप परसेंटेज सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे भी आपको परसेंटेज के लिए आएगा, जो भी इसका आपको परसेंटेज मैं करता हूँ कि आपको सपोज सिक्सटी एट परसेंटेज मिला था, ठीक है। फिर कॉलेज का नाम दे देते हैं, मैं सॉरी ये क्लास ट्वेल्व का है तो मैं स्कूल का नाम दे देता हूँ, फिर बोर्ड का नाम दे देता हूँ C B S C, okay. तो यहाँ पे आपको फिर ईयर ऑफ पासिंग आपको ये करना है, तो two thousand fourteen two thousand sixteen कर देता हूँ मैं, ओके। तो अभी फिर है आपका बी और बी एस सी, ठीक है। ऐसे भी कोई कोई होता है कि कोई कोई बी एस सी करते हैं, मतलब B S C physics, B S C chemistry, उसके बाद भी कोई कोई पी सी ट्रेनिंग मतलब B S C nautical science करता है, ठीक है। तो अगर आप ऐसा है तो ये करेंगे। अगर आप अगर आप नॉर्मल से, अगर आप बी या फिर बी एस सी नहीं किए हैं, अगर आप डायरेक्ट पी सी ट्रेनिंग किए हैं तो उस टाइम पे आप पी सी ट्रेनिंग मतलब आप जो पी सी ट्रेनिंग मतलब क्या, आप जो B S C nautical science करते हैं ये हो गया आपका पी सी ट्रेनिंग। अगर आप अगर आप उससे पहले अगर आप बी एस सी फिजिक्स या फिर बी एस सी केमिस्ट्री किए हुए हैं तो हो गया आपका बी एस सी अलग से, बी एस सी या फिर बी ई। आप जो भी कोर्स किए हुए हैं आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे कि अगर समझिए आप पी सी ट्रेनिंग किया है, मैं जैसे कि मैं तो नॉर्मल कोई बी एस सी नहीं किया था, मैं पी सी ट्रेनिंग किया था बी एस सी नॉटिकल साइंस, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं मुझे मेरा परसेंटेज मैं लिखता हूँ एट्टी सिक्स परसेंटेज सपोज, ठीक है। फिर आप कॉलेज का नाम देंगे यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए ईयर ऑफ पासिंग में देखिए अभी लास्ट है 2019, ठीक है। अभी आप लोग इस साल के सिलेक्ट करने के लिए आप यहाँ पे आना चाहिए 2020। तो अभी तक कंपनी ने ये फॉर्म अब तक अपडेट नहीं किया है। अभी जैसे ही इसका फॉर्म निकलेगा तो यहाँ पे 2020 का भी ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे 2020 का जो ऑप्शन आएगा आप उसको सिलेक्ट करेंगे। तो अभी तो फिलहाल मैं 2019 सिलेक्ट करता हूँ, ओके। तो यहाँ पे फिर देखिए आपको फिर हर एक सेमेस्टर का नंबर आपको लिखना है। तो देखिए यहाँ पे देखिए फर्स्ट सेमेस्टर का सपोज कीजिए कि मैं लिखता हूँ सेवेंटी फाइव, फिर सेकंड का मैं लिखता हूँ सिक्सटी एट, थर्ड सेमेस्टर का लिखता हूँ सेवेंटी एट, तो सेमेस्टर का लिखता हूँ 92, आपको लिखना पड़ेगा आपके पास जो सेमेस्टर का मार्क्स है, ठीक है, 91। देखिए आप अगर बीएससी करते हैं तो आपके पास छः ही सेमेस्टर होगा, सेवेंथ और एट्थ सेमेस्टर आपके पास नहीं होगा, तो फिर आपको बाकी दो सेलेक्ट करने का मतलब फिल करने का जरूरत नहीं है। फिर नीचे है देखिए, have you failed in any of your subject in semester exam. अगर आप किसी में अगर आप फेल किए हैं तो आप यहाँ पर येस करेंगे, अगर आप फेल नहीं किए हैं तो आप यहाँ पे नो करेंगे, ठीक है। फिर है नेक्स्ट देखिए, do you have a reference. अगर कोई भी आपका जान पहचान का अगर कोई भी आपका synergy में है, ठीक है, तो फिर आप यहाँ पे कर सकते हैं do you have a reference में क्लिक करते क्लिक कर सकते हैं। अगर वहाँ पे टिक करेंगे तो आपके पास ऐसा आएगा, रेफर्ड बाय synergy मैरीटाइम, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अगर आप येस करते हैं, ठीक है, हाँ, तो आपको जो भी आपका है synergy में तो उनका, उनका नाम लिखना पड़ेगा, बाकी ये भी मतलब आप वो कौन सा रैंक पे ये भी आपको फिल करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपका कोई नहीं है तो आप यहाँ पे टिक मत कीजिए, तो टिक नहीं करेंगे तो कोई कुछ भी नहीं आएगा। तो ऐसा करके आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। फिर आप सब कुछ एक बार चेक कर लेंगे, बट आप मेनली चेक कीजिएगा आपका email, email ID, phone number, Windows number, अगर आपके पास सीडीसी नंबर है तो सीडीसी नंबर चेक कीजिए। फिर आपका date of birth, first name, passport number तो आपके पास होना ही चाहिए, ठीक है। तो फिर आपका मार्क्स भी आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर ऐसा करके फिर आपको सबमिट कर देना है। तो सबमिट करने के बाद फिर आपके पास एक टैब आएगा जहाँ पे लिखा हुआ रहेगा thanks, thank you for registration, ठीक है। फिर, फिर थैंक यू लिख के फिर आ जाएगा। फिर अभी कोई आपको मेल नहीं मिलेगा, जब synergy का एग्जाम होगा, जब इस एग्जाम का जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तब आपके मेल पे पूरा इसका जो एग्ज़ाम का पूरा डिटेल्स आपके पास पहुंच जाएगा कि इसका एग्ज़ाम का क्या क्या है, कब एग्ज़ाम शुरू है, ठीक है। जैसे कि अभी अगर आप ये फॉर्म फिल करते हैं, ठीक है, तो फिर आपके पास मेल तब आएगा जब इसका फॉर्म निकलेगा। तो जब इसका फॉर्म निकल जाएगा तो मतलब एक एक, एक, एक नोटिफिकेशन के लिए आपके पास एक मेल जाएगा। फिर आपको नेक्स्ट, फिर आपको वहाँ पे वहाँ पे एक लिंक मिलेगा, फिर आपको उस लिंक से आपको फिर फॉर्म फिल करना है, ठीक है गाइस। तो मेरे चैनल पे synergy के लिए रिलेटेड भी बहुत सारा वीडियोस है, उसका प्लेलिस्ट का मैं इधर आई बटन में मैं दे दूंगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं synergy EXAM आप कैसे पास करेंगे, उसका क्या preparation क्लास होता है, सब कुछ है मेरे चैनल पे, आप उसको भी देख सकते हैं। तो गाइस यही था आप कैसे फॉर्म फिल करेंगे। अगर आपको कुछ भी डाउट होता है तो आप कंपनी में भी आप कॉल कर सकते हैं, कंपनी का नंबर आपको आप उनके वेबसाइट से मिल जाएगा, ताकि अगर आपको कुछ भी डाउट होता है तो फॉर्म फिलिंग के टाइम पे। तो मेन चीज़ है कि रैंक अप्लाइड फॉर, रैंक आपको बहुत अच्छे से फिल करना है, बिकॉज रैंक में अगर कुछ आप कुछ गड़बड़ी करेंगे तो आपको पूरा बाकी फिर आपको प्रॉब्लम होगा, ठीक है। अगर आपको कुछ डाउट होता है तो फिर आप कंपनी में कॉल कीजिए और आप पूछ सकते हैं उन, उन लोगों को। तो गाइस यही था आप कैसे फॉर्म फिल करेंगे। तो आज का वीडियो यही तक था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो अभी चलते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।